सभी विद्यार्थियों और सभी मित्रों को जय श्री राम। आज जो अपन पढ़ने वाले हैं उसमें अपना टॉपिक रहेगा डिग्री, और डिग्री में फर्स्ट नंबर की जो डिग्री है positive degree change into comparative degree, short में इसको कहेंगे PD change into CD। इसके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे और टोटल डिग्रियों को एक एक करके वन बाय वन हम अच्छे तरीके से समझते जाएंगे। तो आज जो चर्चा होगी वो पॉजिटिव से कंपैरेटिव में कैसे बनाते हैं, इस बात पर चर्चा की जाएगी। चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आ, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं, ताकि इसी प्रकार के एक से एक शानदार वीडियो आपको प्रत्येक दिन मिलते रहें। ओके, Positive degree की पहले बात कर लेते हैं कि Positive degree की आइडेंटिफिकेशन क्या होती है। आइडेंटिफिकेशन को हिंदी में कहते हैं पहचान, राइट। तो Positive degree की जो आइडेंटिफिकेशन होती है वो उसमें एज एच या सो एच दी जाएगी और इसके बीच में यहाँ पर कोई भी एक एडजेक्टिव होगा, जो एडजेक्टिव होगा वो Positive degree होगी, यानी उसका विशेषण होगा। कैसे? जैसे इस वाक्य में हम देख पा रहे हैं, वाक्य हमारे सामने दिया है स्क्रीन पे, he is as good as Mukesh. ठीक है, अब इसमें हमने कैसे पहचाना, एज और एज दिया है, तो जहां भी आपको एज एज मिल जाए और उसके बीच में कोई भी विशेषण दिया हो तो आप इस बात को समझ जाएं कि ये Positive degree है। और बदलना किसमें है, कंपैरेटिव में। तो ऑर्डर कैसे आएगा, चेंज इनटू CD, यानी कंपैरेटिव में इसको बदलना है, राइट। तो सबसे पहले डिग्री को बदलने से पहले आपको दो चीज़ें अच्छे से देखनी होंगी। सबसे पहले तो ये देखना होगा कि ये डिग्री कौन सी है और इसको बदलना किस में है। तो यहाँ पे हमें दोनों चीज़ क्लियर हो गई। हमारे सामने जो सेंटेंस दिया है he is as good as Mukesh, तो ये डिग्री है पीडी, मतलब Positive degree, और बदलना किस में है, सीडी में, यानी कंपैरेटिव डिग्री में। तो इसका नाम क्या है, positive degree change into comparative degree. Okay, अब जरा कैसे बदलेंगे इस बात को सीखें। सबसे पहले जो एज एज के बाद में वर्ड दिया जाए, जो शब्द दिया जाए, उसको सबसे पहले कर्ता बनाया जाता है। ये आपको पहले ध्यान रखना है कि एज एज या सो एज के बाद में जो शब्द दिया जाएगा उसे सबसे पहले कर्ता यानी सब्जेक्ट बनाएंगे। तो इसमें क्या दिया है, मुकेश, तो इसको हमने सब्जेक्ट बना लिया।
ये आपको नियम पता होना चाहिए। सेकंड नंबर पे क्या करते हैं, हम उस टेंस के अकॉर्डिंग उसकी हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं। तो हेल्पिंग वर्ब इसमें दी है इज़, अगर दी जाएगी तो लगा देंगे, नहीं दी जाएगी तो हेल्पिंग वर्ब बना के लगानी पड़ेगी, क्योंकि वाक्य नेगेटिव में बनेगा, राइट। तो यहाँ इज दी है तो हमने क्या लगा लिया, इज. आगे बात करते हैं, अगर ऊपर वाला वाक्य पॉजिटिव या साधारण है तो नीचे वाला नेगेटिव बनेगा, यानी पीडी अगर पॉजिटिव होगी तो कंपैरेटिव नेगेटिव होगी, और Positive degree अगर नेगेटिव होगी तो कंपैरेटिव डिग्री पॉजिटिव होगी, यानी उल्टी बनती है। तो ऊपर वाले में पॉजिटिव है तो यहाँ पे हमने क्या लगा दिया, नॉट. अब क्या करेंगे, एज एज को हटाएंगे, एज एज दिया जाए या सो एज दिया जाए उसको हम क्या कर देंगे, हटा देंगे, ठीक है। और उसके बीच में जो Positive degree दी है उसे कंपैरेटिव में बदलेंगे। तो गुड का कंपैरेटिव रूप होता है बेटर। अब ये गुड की बेटर कैसे बनी, ये आप सेकंड नंबर का वीडियो देख लेना डिग्री का, वहाँ आपको पता चल जाएगा कि इसके क्या रूल्स होते हैं। केवल छह नियम आप उसको पढ़ लेना, देख लेना एक बार, फिर आप लोग बना पाओगे। अब इसके बाद कंपैरेटिव डिग्री के बाद हमेशा लगाते हैं then. क्या लगाते हैं, then. लेकिन इसमें then की जो स्पेलिंग है वो मिस्टेक हो गई है, टी एच ए एन होता है यहाँ पे, ठीक है, ई हो गया है तो इसको ए कर लेना, T H A N, right. अब हमारे पास पूरी डिग्री में इसमें पॉजिटिव में क्या बचा, ही, यानी सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट को कहाँ लगा दिया, लास्ट में, राइट। तो कितने अच्छे आसानी से समझ में आ गया कि सबसे पहले क्या करेंगे, एज एज के बाद में जो शब्द दिया होगा उसको हम सबसे पहले सब्जेक्ट बना लेंगे, जैसे इसको सब्जेक्ट बना लिया, फिर इसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगा देंगे, साधारण है तो नकारात्मक नोट बना देंगे, फिर एज एज को हटा देंगे, फिर पॉजिटिव को कंपैरेटिव में बदल देंगे, कंपैरेटिव के बाद T H A N then लगा देंगे, फिर सब्जेक्ट बचा उसको कहाँ लिख देंगे, लास्ट में। क्लियर। चलो एक एग्जाम्पल और देखते हैं। हाँ, इसका अर्थ भी आप लोग देख सकते हो, जैसे इसका अर्थ क्या है, he is as good as Mukesh, है ना, यानी वह, वह he is as good as Mukesh, वह उतना अच्छा है जितना मुकेश। तो इसका कंपैरेटिव क्या हो जाएगा, Mukesh is not better than he, यानी मुकेश उसकी अपेक्षा अधिक अच्छा है। अर्थ आप लोग आराम से कर सकते हैं, वैसे अर्थ की कोई ज़्यादा जरूरत नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। अब बात करते हैं सेकंड सेंटेंस की, इसको भी कंपैरेटिव में बनाते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, देखो इसमें डिग्री कहाँ पर दी है, सो एज दिया है यहाँ पे। अब इसके बाद में वर्ड क्या दिया है, रीना, तो सबसे पहले रीना लगा दिया, ठीक है। अब क्या लगानी है, हेल्पिंग वर्ब, तो एज दी है, एज लगा दिया। नोट पहले से दी है, वाक्य नेगेटिव है तो हमें अब यहाँ नोट लगाने की जरूरत नहीं है। अब सो एज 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 को हटा देते हैं तो इसको हमने हटा दिया। अब जो ये पॉजिटिव रूप दिया है इसका कंपैरेटिव क्या होगा, ब्यूटीफुल का हो जाएगा मोर ब्यूटीफुल। कंपैरेटिव डिग्री के बाद क्या लगाते हैं, then, तो यहाँ क्या लगा दिया, then. अब क्या बचा, सब्जेक्ट, तो लास्ट में जोड़ दिया।
क्लियर? अर्थ को जरा देख सकते हो। He is not so beautiful as Reena, यानी वह उतनी सुंदर नहीं है जितनी रीना है। इसका क्या हो जाएगा कंपैरेटिव का? Reena is more beautiful than she, यानी रीना उसकी अपेक्षा अधिक सुंदर है। ओके, चलिए कुछ सेंटेंस और देखते हैं। इस सेंटेंस को थोड़ा सा ध्यान से देखना, थोड़ा सा कठिन है। इसमें क्या है देखो, एज एज दिया है, यहाँ से सेंटेंस को पकड़ो पहले ना, तो ए डॉग, तो ए डॉग को हमने क्या बना लिया, सब्जेक्ट। अब साधारण वाक्य को नकारात्मक बदलना है तो इसमें कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं दी है, नहीं दिया तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं होगी तो या तो वर्ब की सेकंड फॉर्म होगी, या फर्स्ट होगी, या एस या ई एस होगी, तीनों में से कोई एक कंडीशन होगी। अगर सेकंड फॉर्म होगी तो आप डिड लगाओ, फर्स्ट है तो डू लगाओ, और अगर एस या ई एस है तो डज लगाओ। तो यहाँ पर देखिए एस दी है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का वाक्य, तो यहाँ पे हमने सहायक क्रिया क्या लगा दी, डज, और नेगेटिव बनता है तो क्या लगा दी, नॉट. वाक्य को हमने नेगेटिव बना दिया। अब इसके बाद एज एज को हम क्या करेंगे, हटाएंगे, ये एज एज को हमने हटा दिया। इसके बीच में जो फास्ट लगा है उसका कंपैरेटिव क्या हो जाएगा, फास्टर। लेकिन इससे पहले यहाँ पर बढ़ क्या गया है, यहाँ मेन वर्ब का हमें प्रयोग करना होगा। तो मेन वर्ब क्या है, रन। जैसे हमने बनाया a dog does not run, तो रन यहाँ पे बढ़ गया है। ठीक है, समझ में आ रही है ना बात? यानी रन जो एस या एस है वो हटके क्या हो गया, रन। अब इसके बाद में जो डिग्री यूज होगी वो होगी, ऊपर जो सेंटेंस पढ़ा था उसमें कोई मेन वर्ब नहीं थी, ठीक है, लेकिन इसमें मेन वर्ब आ गई है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप हेल्पिंग वर्ब not और उसके बाद में मेन वर्ब लगा दीजिए। अब इसके बाद में हम क्या लगाते हैं, then लगाते हैं, तो हमने क्या लगा दिया, then. अब क्या बचा शेष, केवल एक ऐड बचा, तो इसको कहाँ लिख दिया, लास्ट में। चलिए एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं, थोड़ा और क्लियर हो जाएगी। सेंटेंस दिया है birds do not fly so fast the aeroplane. अब देखिए यहाँ पर सो फास्ट एज दिया है, तो इसके बाद में क्या दिया है, the aeroplane, तो इसको सब्जेक्ट बना लिया the aeroplane. अब do not पहले से ही वाक्य नेगेटिव दिया है, तो नेगेटिव है तो इसका क्या बनाना है, पॉजिटिव। तो फ्लाई है, जब बाई होता है तो बाई को हटा के I S लगाते हैं ना, तो ये क्या हो जाएगा, फ्लाइस। ऊपर नेगेटिव था और नीचे क्या बना लिया हमने, पॉजिटिव। अब इसके बाद में सो एच एज एज को हमने हटा दिया। अब क्या बचा हमारे पास, फास्ट। तो फास्ट का कंपैरेटिव रूप क्या हो जाएगा, फास्टर। कंपैरेटिव के बाद then लगाना अनिवार्य है तो then लगा दिया। अब क्या बचा, केवल वर्ड्स, तो कहाँ लिख दिया लास्ट में, वर्ड्स। और इसका कंपैरेटिव रूप बन करके क्या हो गया, तैयार हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये समझ।
अब एक सेंटेंस को इसको जरा ध्यान से समझते हैं, ये सेंटेंस क्या कह रहा है। इसमें देखना ये है कि जो ये सेंटेंस है, no other city in India is so large as Delhi, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी सेंटेंस नो अदर से स्टार्ट होगा, किससे स्टार्ट होगा? नो अदर से। तो कोई भी वाक्य अगर नो अदर से स्टार्ट होता है तो वो वाक्य नेगेटिव होता है। अब उसका हमें क्या बनाना है? कंपैरेटिव डिग्री बनानी है। तो रूल्स वही रहेंगे जो हम ऊपर पढ़ते आए। सबसे पहले सो एज या एज एज के बाद दिए गए शब्द को कर्ता बनाते हैं। तो सो लार्ज एज, इसके बाद में क्या दिया है? दिल्ली, तो दिल्ली को हमने सब्जेक्ट बना लिया। इसके बाद क्या लगाते हैं? हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब इसमें क्या दी है? इज, तो हमने इज को यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब लगा दिया, ठीक है। इसके बाद में कोई मेन वर्ब तो इसमें है नहीं, तो सीधी जो सो एज है या एज एज है उसको हटा दो, और हटाने के बाद पॉजिटिव रूप क्या है इसमें? लार्ज। लार्ज का कंपैरेटिव क्या होता है? लार्जर, तो यहाँ पे लिख दिया लार्जर। कंपैरेटिव के बाद then लगाना अनिवार्य है, तो यहाँ पे हमने क्या लगा दिया? Then, ठीक है। अब ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह बढ़ जाएगी कि अगर कोई सेंटेंस नो अदर से शुरू हुआ है तो then के बाद हमें एनी अदर जोड़ना जरूरी होगा। Then के बाद क्या जोड़ना होगा? Any other. अभी ऊपर वाले सेंटेंस पढ़े थे उनमें हम एनी अदर नहीं लगा रहे थे then के बाद। क्यों नहीं लगा रहे थे? क्योंकि वो नो अदर से स्टार्ट नहीं हुए थे। लेकिन अगर कोई सेंटेंस नो अदर से स्टार्ट होगा तो then के बाद हमें क्या जोड़ना होगा? Any other, right. अब क्या बचा एनी अदर के बाद? अब हमारे पास जो बचा है पूरा लिख दो, तो क्या बचा है? सिटी इन इंडिया, तो लिख दिया सिटी इन इंडिया। अर्थ करके एक बार देख लेते हैं, no other city in India as is so large as Delhi, यानी इतना कोई बड़ा शहर नहीं है जितना दिल्ली है भारत में, है ना। भारत में कोई इतना बड़ा शहर नहीं है जितना दिल्ली है। अब कंपैरेटिव रूप इसका क्या हो जाएगा? Delhi is larger than any other city in India, यानी दिल्ली भारत में बहुत बड़ा शहर है, ठीक है। ये किसकी अपेक्षा? जितने भी शहर हैं उनकी अपेक्षा, एनी अदर माने दूसरे शहरों की अपेक्षा, यानी दिल्ली एनी अदर शहरों जो दूसरे शहर हैं उनकी अपेक्षा बड़ा शहर है। कहाँ पर? इंडिया में। तो ये तो नो अदर से स्टार्ट हो सकता है, इस प्रकार से भी वाक्य आपके एग्जाम में आ सकता है। हाँ, एक रूल इसमें और समझ लो, कभी कभी सेंटेंस वेरी फ्यू से भी स्टार्ट हो सकता है। नो अदर की जगह कहीं वेरी फ्यू से स्टार्ट कर दिया तो क्या करोगे? तो रूल्स लगभग एक समान रहते हैं। जैसे एज एज के बाद में शब्द क्या दिया है तो मोहन, तो सबसे पहले हमने मोहन को सब्जेक्ट बना लिया। अब क्या लगाना है? हेल्पिंग वर्ब, तो हेल्पिंग वर्ब इसमें क्या दी है? आर दी है, लेकिन यहाँ मोहन के अनुसार आर तो लग नहीं सकती, तो क्या लगाएंगे? इज। अब कोई मेन वर्ब तो दी नहीं है, तो सीधा एज एज को हटा दो, वही रूल्स हैं जो हम ऊपर पढ़ते आए, तो एज एज हट गया। इसके बीच में जो पॉजिटिव रूप दिया है इसको कंपैरेटिव बना लो, तो गुड का कंपैरेटिव क्या होता है? बेटर। इसके बाद में कंपैरेटिव के बाद में क्या लगाना होता है? Then, ये अनिवार्य है, यहाँ तक then लगा दिया। अब यहाँ से समझने वाली बात है, यहाँ पर अगर नो अदर से ये वाक्य इस जगह पे स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ लगा देते हैं हम एनी अदर, और अगर वेरी फ्यू से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ लगाते हैं अपन मैनी अदर। ये आपको ध्यान रखना है।
अगर वाक्य वेरी फ्यू से स्टार्ट हो रहा है तो आप यहाँ पर then के बाद मैनी अदर लगाइए, और नो अदर से हो रहा है तो एनी अदर लगाइए। हाँ, मैनी अदर की जगह पर आप मोस्ट अदर भी लगा सकते हैं, ये ब्रैकेट में मैंने लिख दिया है। तो या तो मोस्ट अदर लगाओ या मैनी अदर। कब? जब वाक्य वेरी फ्यू से स्टार्ट हो रहा है। अब सब रूल्स वही हैं। अब इसमें हमारे पास क्या बचा? स्टूडेंट ऑफ my college, तो पूरा लिख दिया student of my college. Sentence बन के क्या हो गया? तैयार हो गया। यानी ये दोनों सेंटेंस मैंने क्यों बताए हैं? क्योंकि अधिकतर ही आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो अगर कोई सेंटेंस नो अदर से शुरू हो रहा है तो then के बाद आपको एनी अदर लगाना है, और वेरी फ्यू से हो रहा है तो then के बाद आपको मैनी अदर लगाना है। बाकी के सभी वही नियम है जो हम ऊपर पढ़ चुके हैं, राइट। और अगर नो अदर और वेरी फ्यू से नहीं हो रहा है तो आप लोग ऊपर वाले सेंटेंस के अकॉर्डिंग उसको कंपैरेटिव में बदल सकते हैं। इस वीडियो को अगर आपने अच्छे से देखा है और समझा है तो कोई भी पॉजिटिव रूप आ जाता है और उसको कंपैरेटिव में चेंज करने के लिए एग्जामिनर बोल रहा है तो आप लोग बड़ी आसानी से उसको कंपैरेटिव में बदल सकते हैं। हाँ, अगर कहीं कोई आपको प्रॉब्लम आ रही है तो वो ये आ रही होगी कि जो वर्ड है पॉजिटिव से कंपैरेटिव में कैसे बदल रहे हैं। जैसे कोई वर्ड इसमें बदल गया, मान चलो गुड है, इसका बेटर कैसे हो गया, लार्ज का लार्जर कैसे हो गया, तो इसके लिए डिग्री का पार्ट टू वाला वीडियो आपको देखना है। तो उससे आप लोग पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव में वर्ड को बदलना, एडजेक्टिव को सीख जाओगे। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि सभी विद्यार्थियों के समझ में ये वीडियो बहुत अच्छे से आ चुका होगा, पॉजिटिव से कंपैरेटिव डिग्री में बदलना। इसके बाद जो मैं अगला वीडियो अपलोड करूंगा वो कंपैरेटिव से पॉजिटिव में बदलने के लिए होगा। क्रम से मैं वीडियो आपको बिल्कुल अपलोड करूंगा, आप लोग देखते रहिए ताकि पूरी डिग्री को आप लोग अच्छे से सीख पाएँ। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत।